ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। Story name is My Devil Husband and this story is begin from chapter 3 to 4 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। क्वीन और उसकी टीम दिल्ली के एक आलिशान होटल में थे और किसी के आने का वेट कर रहे थे। उस होटल में एक पार्टी चल रही थी जो प्रताप इंडस्ट्री ने थ्रो की थी। पार्टी में जब क्वीन और उसकी टीम का टारगेट आया तो उन सब का ध्यान उसकी तरफ़ चला गया, जिसका फ़ायदा उठाकर किसी ने क्वीन के ड्रिंक के ग्लास को बदल दिया और क्वीन ने भी ध्यान दिए बिना उस ड्रिंक को पूरा पी लिया और अपने सबॉर्डिनेट की तरफ़ चली गई। क्वीन ने बार काउंटर के पास बैठते हुए अपनी टीम से कहा, अलर्ट हो जाओ और इसकी एक एक हरकत पर ध्यान दो, हो ना हो उसके साथ जो दिल करने वाला है वो भी यही होगा। फिर वो मेघा से बोली, मेघा क्या पता चला दूसरी पार्टी का आदमी कौन है जो डील करने वाला है? मेघा ने अपने लैपटॉप पर ध्यान से कुछ देखते हुए कहा, नहीं बोस, होटल में ऐसे किसी भी इंसान ने बुकिंग नहीं की है जो अंडरवर्ल्ड से जुड़ा हुआ हो। क्वीन ने उसे टोकते हुए जहा, ज़रूरी नहीं है कि जो दिखे वही सच हो, तो अच्छे से सब कुछ ऑब्जर्व करना। उसकी इस बात पर मेघा ने हम कहा और हाँ में सिर हिला दिया। तभी पार्टी में मौजूद सभी ने देखा कि उनका टारगेट पार्टी हॉल से बाहर जा रहा था। क्वीन ने जब ये देखा तो उसने सबसे कहा, वो बाहर जा रहा है, तुम सब उसके सबॉर्डिनेट का और असिस्टेंट पर नज़र रखना। ये बोलकर क्वीन खुद थोड़ी दूरी बनाकर उस आदमी का पीछा करने लगी जिसने सफ़ेद सूट और ब्लैक मास्क पहना हुआ था। उस आदमी के साथ सिर्फ़ उसका एक गार्ड था जिसे लेकर बेसमेंट की तरफ़ जा रहा था। वहीं पार्टी हॉल में भी उस आदमी के सबॉर्डिनेट एक के बाद एक वहाँ से जाने लगे। उन्हें वहाँ से जाता देख क्वीन की टीम भी उनके पीछे किसी ना किसी बहाने से चली गई। वो सभी अपने टारगेट के एक एक आदमी के पीछे चले गए क्योंकि वो सभी अलग अलग जगह पर जा रहे थे। वहीं क्वीन उस आदमी का पीछा करते हुए होटल के बेसमेंट में आ गई थी। क्वीन ने देखा बेसमेंट में एक सीक्रेट दरवाज़ा बना हुआ था। उस आदमी ने उस दरवाजे को खोलने के लिए वहीं दीवार पर बने डिजिटल लॉक में एक पासवर्ड डाला और रूम के अंदर चला गया। क्वीन को ये सब देखकर अब पता चल गया था कि हो ना हो प्रताप इंडस्ट्रीज से ही कोई था जो इस डील में शामिल था। क्वीन ने फिर अपनी टीम से कहा, अलर्ट, कोई प्रताप इंडस्ट्री से ही है जो इस डील को अंजाम दे रहा है। उसने ये कहा ही था कि उसे एक साथ अपने सबॉर्डिनेट की आवाज आई, बॉस हम फंस चुके हैं, उस आदमी के सबॉर्डिनेट ने हमें गुमराह किया है। ये बोलकर उन सबने एक साथ गार्डन में देखा जहां पर कई सारे गार्ड्स थे जिनके हाथ में गन थी। क्वीन की टीम अलग अलग जगह से गार्डन में ही पहुंच गई थी। प्रताप इंडस्ट्री की सिक्योरिटी काफी टाइट थी जिसकी वजह से कोई भी उस होटल में राइफल नहीं ला सकता था।
इसलिए इन सभी ने छुपाकर छोटी गन लाई हुई थी। वहीं दूसरी तरफ़ क्वीन उनके फंसे जाने पर भी निश्चिंत थी और उस रूम से अपने टारगेट के बाहर आने का वेट करने लगी। कुछ ही देर में वो व्हाइट सूट वाला आदमी और उसका सबॉर्डिनेट उस रूम से बाहर आए। उनके हाथ में अब एक ब्रीफकेस भी था जिसे लॉक किया गया था। क्वीन उस रूम के पास ही अंधेरे एरिया में छुपी हुई थी, इसलिए उन लोगों का ध्यान क्वीन पर नहीं गया। क्वीन ने जब उन दोनों को बाहर आते हुए देखा तो वो उनके पीछे देखने लगी ताकि उनके साथ डील करने वाले इंसान को देख सके, लेकिन उसे उनके पीछे कोई भी नहीं दिखा। क्वीन ने देखा वो आदमी बेसमेंट से बाहर जाने ही वाला है, इसलिए उसने सोचा कि वो रूम के अंदर के इंसान को बाद में पकड़ लेगी। यही सोचकर उसने अपने हाथ में पहने हुए ब्रेसलेट को उतारा और उस पर बने एक बटन को दबाकर उस रूम की तरफ़ फेंक दिया। क्वीन ने जैसे ही वो ब्रेसलेट उस दरवाजे की तरफ़ फेंका तो वो उस दरवाजे के नीचे की दरार से अंदर चला गया। वो ब्रेसलेट जैसे ही दरवाजे के अंदर गया तो ब्लास्ट हो गया और वहाँ स्मोक फैल गया। वो स्मोक थोड़ा उस दरवाजे के नीचे से बाहर भी आ रहा था। ये देख क्वीन भागते हुए बेसमेंट से बाहर चली गई। अब तक उनका टारगेट भी वहाँ से दूर निकल गया था, इसलिए क्वीन ने बेसमेंट से बाहर आकर मेघा से पूछा, वो किस तरफ़ गया है? मेघा ने उसे बताया, बॉस वो अभी शायद गार्डन की तरफ़ जा रहा है। उसने ये कहा ही था कि तभी वो अपने लैपटॉप में देखकर बोली, बॉस वो लोग मुसीबत में है, दूसरी पार्टी काफ़ी तैयारी के साथ आई है। उसकी बात पर दिया ने कहा, डोंट वरी बॉस, यहाँ हम सब संभाल लेंगे। उसने ये कहा ही था कि उसकी तरफ़ से गोलियाँ चलने की आवाज़ें आने लगी। वहीं दूसरी तरफ़ गार्डन में सेरा दिया और क्वीन के दो सबॉर्डिनेट गार्डन के बाहर अलग अलग पिलर के पीछे छुपे हुए थे और गार्डन में जो लोग थे उन पर फायरिंग कर रहे थे। कुछ देर तक दोनों तरफ़ से फायरिंग होने के बाद सभी रुक गए क्योंकि उनकी बुलेट्स खत्म हो गई थी। जैसे ही ये हुआ तो वो लोग जो गार्डन में थे वो उन पिलर्स के पास जाने लगे जहां से वो फायरिंग हो रही थी, क्योंकि अब तक दोनों तरफ़ की बुलेट्स खत्म हो चुकी थी और दूसरी पार्टी के लोग ज़्यादा होने की वजह से आसानी से क्वीन की टीम को पकड़ सकते थे। वो लोग आगे बढ़ ही रहे थे कि तभी क्वीन की आवाज़ उसकी टीम के कानों में पड़ी, जय आर्यन सरेंडर योरसेल्फ। उसकी इस बात पर सेरा दिया और मेघा हैरान हो गए। जय और आर्यन उन्हीं दो लोगों का नाम था जो क्वीन के साथ आए थे। क्वीन की बात सुन मेघा बोली, बट बॉस। लेकिन तभी सेरा बोली, बॉस क्या आप चाहती है कि वो जब यहाँ आ जाए तो हम उस पर हमला करें, क्योंकि उसे खतरा लगा तो वो यहाँ से भाग जाएगा। क्वीन ने उसकी इस बात पर कुछ भी नहीं कहा। ये देखकर वो लोग समझ गए कि क्वीन क्या चाहती है, इसलिए उन्होंने वैसा ही किया जैसा क्वीन ने उन्हें करने के लिए कहा था। जय और आर्यन ने क्वीन का ऑर्डर फॉलो किया और पिलर के पीछे से बाहर आकर अपने हाथ ऊपर करके खड़े हो गए और खुद को सरेंडर कर दिया। जब गार्डन में खड़े गार्ड्स ने ये देखा कि वो दोनों पिलर के पीछे से खुद ही बाहर आ गए हैं तो दो गार्ड्स ने आगे जाकर उन्हें पकड़ लिया और घुटनों के बल बिठा दिया। उन गार्ड्स को पता नहीं था कि दो लड़कियाँ भी उनका पीछा कर रही थी क्योंकि सेरा और डिया इस काम में माहिर थी और उन्हें इस चीज़ की भी कड़ी ट्रेनिंग दी गई थी। उन गार्ड्स को सिर्फ़ उन दो लड़कों पर शक था कि वो लोग उनका पीछा करते हुए वहाँ आए थे। जब जय और आर्यन को उन लोगों ने पकड़ लिया तो उन्होंने अपने बॉस को कॉल किया और कहा, बॉस, हमने उन दोनों लड़कों को पकड़ लिया है, आप यहाँ पीछे वाले गार्डन में आ जाए। उसने ये बोलकर कॉल कट कर दिया। कुछ ही देर में वहाँ पर वो व्हाइट सूट पहना हुआ आदमी आ गया। वो आदमी बड़े ही घमंड से जय और आर्यन के पास आया और बोला, तुम दोनों को क्या लगा मुझे पता नहीं चलेगा कि तुम दोनों कल से मेरे बारे में पता लगा रहे हो। अब सीधे सीधे बता दो तुम दोनों कौन हो और किसके कहने पर मेरा पीछा कर रहे हो। उसके इतना कहने पर भी जय और आर्यन ने कुछ नहीं कहा और वैसे ही नीचे सिर किए हुए बैठे रहे। जब उस आदमी ने देखा कि वो दोनों कुछ नहीं बोल रहे तो उसने अपने आदमियों को उनका मास्क हटाने के लिए कहा। उस आदमी का इशारा पाकर उसके दो आदमी आगे आए और उन दोनों का चेहरा उठाकर उनका पहना हुआ ब्लैक मास्क हटा दिया। जैसे ही उस आदमी ने उन दोनों लड़कों का चेहरा देखा वो दो कदम पीछे हट गया और हकलाते हुए बोला, तुम तुम दोनों तो। उसने ये कहा ही था कि दो गार्ड्स उड़ते हुए आए और वो दो गार्ड्स जिन्होंने जय और आर्यन का मास्क हटाया था उनके गले पर फंस गए, जिसकी वजह से उन दोनों के गले कट गए और वो दोनों वहीं नीचे गिर गए। उस आदमी ने जब ये देखा तो वो और भी घबरा गया और उन दोनों के पास जाकर वो कार्ड्स निकालकर देखे और हकलाते हुए धीरे से बोला, क्वीन ऑफ़ हार्ट्स और क्वीन ऑफ़ डायमंड। उसने ये कहा ही था कि जय और आर्यन खड़े हो गए और अपने पीछे खड़े आदमियों पर हमला कर दिया। जब उस वाइट सूट वाले आदमी ने ये देखा तो वो पीछे हटने लगा और अपने आदमियों से बोला, बेवकूफो, मुझे कवर करो और यहाँ से बाहर निकालो। वो ये बोलकर गार्डन से बाहर जाने लगा। उसके गार्ड्स ने भी उसका ऑर्डर फॉलो किया और उस आदमी को कवर कर लिया। इससे पहले कि वो लोग गार्डन से बाहर जाते, सेरा और डिया पिलर से बाहर आ गई और उन गार्ड्स के साथ लड़ने लगी। वो दोनों अपने हाथ में पकड़े कार्ड से उन सभी का गला काट रही थी, लेकिन उस आदमियों के गार्ड्स काफ़ी ज़्यादा थे, इसकी वजह से वो आदमी अब होटल के गेट के पास पहुँच गया था। इससे पहले कि वो आदमी गेट से बाहर जा पाता, उसके आसपास के सभी गार्ड्स एक झटके से नीचे गिर गए। जब उस आदमी ने ये होते हुए देखा तो वो वहीं पर जम गया और कांपने लगा। उसे अब पता था कि कौन वहाँ आया था, क्योंकि एक ही साथ काफ़ी सारे लोगों को कौन मार सकता है, जैसा कि उसने सोचा था। ब्लैक मास्क पहनी हुई एक लड़की उसके सामने आकर खड़ी हो गई। वो आदमी उसे देखकर घबराते हुए बोला, का क्वीन क्वीन ऑफ़ स्पेड आप। पूरे अंडरवर्ल्ड में सभी जानते थे कि क्वीन ऑफ़ स्पेड जो कि क्वींस की बॉस थी वो कितनी खतरनाक थी। क्वीन ऑफ़ डायमंड और क्वीन ऑफ़ हार्ट्स जो कार्ड से एक बार में सिर्फ़ एक ही आदमी को मार सकती थी, उनसे अलग उनकी बॉस एक ही बार में करीब थर्टी लोगों को भी मार सकती थी। अभी सिक्स महीने पहले ही क्वीन ने अंडरवर्ल्ड के एक खतरनाक माफिया को मार दिया था और उसकी पूरी की पूरी गैंग को खत्म कर दिया था। उस माफिया को अंडरवर्ल्ड के बॉस किंग माना जाता था। पूरे एशिया में सारी गैंग उससे डरती थी और उसकी बातें मानते थे। जब क्वीन ने उसे मार दिया तो अंडरवर्ल्ड में कोहराम मच गया था और सभी क्वीन से डरने लगे थे। किंग के मरने के बाद अब अपने आप ही क्वीन अंडरवर्ल्ड की लीडर बन गई थी। जब उस आदमी ने देखा कि क्वीन उसके पास आ रही है तो वो पीछे हटने लगा और बोला, क्वीन क्वीन मुझे छोड़ दो, मैं मैं आप जो भी कहोगी वो सब करूँगा, क्वीन मुझे जाने दीजिए। वो ये सब बोल ही रहा था कि तब तक क्वीन की टीम जो सभी गार्ड्स के साथ फाइट कर रही थी वो भी उसके पास आ गई। क्वीन ने उस आदमी की बात सुनी तो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। फिर उसने एक झटके से एक कार्ड जिस पर क्वीन ऑफ़ स्पेड बनी हुई थी उस आदमी के हाथ की तरफ़ फेंका, जिससे उसने वो ब्रीफकेस पकड़ा हुआ था। डे से ही उसने ये किया, उस आदमी का हाथ कट गया और वो ब्रीफकेस उसके हाथ से छुट गया। सेरा ने उस ब्रीफकेस को गिरने से पहले ही पकड़ लिया और अपने पास खड़े जय को दे दिया। पहले तो उस आदमी को कुछ समझ नहीं आया, लेकिन जब उसे अपने हाथ में दर्द हुआ तो उसने अपने दूसरे हाथ से कटे हुए हाथ को पकड़ लिया। वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा और नीचे बैठ गया। जब क्वीन ने उसकी चीखें सुनी तो नीचे झुककर उसके मुँह में एक कपड़ा ठुसते हुए अपनी उंगली दिखाकर बोली, श चुप, आवाज़ मत करो, पता है ना अंदर पार्टी चल रही है, अगर लोगों को पता चला तो तुम्हें जो कुछ वक्त की साँसें मिली है वो भी नहीं मिलेगी। क्वीन की ऐसी बात सुनकर उस आदमी ने ज़्यादा चिल्लाने की हिम्मत नहीं की और दर्द बर्दाश्त करने की कोशिश करने लगा। क्वीन ने ये देखा और आर्यन को कुछ इशारा किया। क्वीन का इशारा देखकर आर्यन आगे बढ़ा और उस आदमी के चेहरे से उसका मास्क और वो कपड़ा निकाल दिया। क्वीन ने अब उससे पूछा, तो अब बताओ मिस्टर किशोर बत्रा, इस ब्रीफकेस में क्या है? उसने ये बोला ही था कि उसे ऐसा लगा मानो उसका सिर घूम रहा हो, लेकिन क्वीन ने उस पर ध्यान नहीं दिया और किशोर के बोलने का वेट करने लगी। किशोर ने बोलना शुरू किया, ये इसमें एक पावरफुल वायरस है, मुझे बस इतना ही बताया गया था कि इसे कैसे भी करके मुंबई तक पहुंचाना है। वहाँ पर एक आदमी मुझसे इसे लेने वाला था, लेकिन मुझे ये नहीं बताया गया कि ये वायरस क्या है और क्या कर सकता है। क्वीन ने उसकी बातें सुनी और उसे एक मुक्का मार दिया जिससे किशोर दूर जाकर गिरा। उसके बाद क्वीन ने आर्यन को कुछ इशारा कर दिया। आर्यन उसका इशारा समझ गया और उसने किशोर बत्रा के पास जाकर उसका गला तोड़ दिया। क्वीन ने फिर उससे कहा, नीचे बेसमेंट में भी कोई है, जाओ उसे पकड़ो। ये बोलकर वो वहाँ से जाने लगी, लेकिन कुछ दूर जाते ही उसे कुछ अजीब लगा और वो अपनी आँखें बंद करके कुछ सोचने लगी। तो आगे क्या होने वाला है, आपका क्या कहना है, कमेंट करके जरूर शेयर करें। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें।
And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।